हेलो गाईज, नमस्कार, गुड इविनिंग, मैं भी के पाठक स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल The Study Cafe Concepts से कटाउस तक पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और दोस्तो पठवार का पेपर आज आपने पहले दो चरण पठवार का पेपर आपके चारा लगला शिफ्ट में हो रहा है दो शिफ्ट आज हो गई है और दो शिफ्ट आपके कल होने वाली है आज महिला जो अभ्यर्ती थी जो female aspirants से जो female प्रतियोगी छात्र थे उन्होंने क्या किया आज का पेपर दिया और आज के पेपर का एक analysis वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं दोस्तों और इस वीडियो में हम लोग आपको authentic answers बताने वाले हैं questions के कैसा आपका पेपर था, क्या label है और किस तरह का पेपर रहा तो first of all दोस्तों वीडियो को share कीजेगा जादा से जादा दोनों पेपर का solution हम लोग जो है एक साथ कर रहे हैं, पहले मैं आपको solution कराने वाला हूँ maths की answer की भी बता दूँगा, साथ में science की answer की भी बता दूँगा उसके बाद reasoning के लिए आप से हर्ष कुंडारासर मिलने वाले हैं तो दोस्तों share कीजेगा इस session को जितना हो सके उतना और first of all जिन बच्चों ने आज का paper दिया है पहले comment box में चाहता हूँ कैसा हुआ भी paper क्या लग रहा है आपको negative जादा तो नहीं किये तुके जादा तो नहीं मारे बताईगा comment box में कैसा रहा आपका अनुहब इस paper को देकर या फिर वो बच्चे जो तैयारी कर रहे हैं कल के paper के लिए उन्होंने आज का paper देखा है उन्हें क्या मैसूस हो रहा है बताईगा जहां तक है science का जो है मैंने देखा है paper बाकी subject तो अपने goal है zero under है ना लेकिन science को देखा है mathematics को भी देखा है तो paper जो है सामान्य है सामान्य का मतलब जैसा पिछला पटवार आप याद कीजिए पटवार pre 2016 मैंने मेरी life में उससे पकवास उससे dangerous paper नहीं देखा जब आप जीके उठाएंगे 40 questions जीके थे सबसे ज़ादा dangerous section था वो और सायद राजस्थान करमचारी chain board जो है आपका इसका पहला दूसरा ही paper था वो बहुत तगड़ा paper लिया था बहुत dangerous paper था बहुत deep questions पूचे गए थे लेकिन इस बार paper का label थोड़ा सा क्या कर दिया गया है average रखा गया है सम्माने रखा गया है ज़्यादा तगड़े questions नहीं पूचे गए है ज़्यादा deep questions नहीं पूचे गए है paper simple ही था ठीक है और paper ठीक ठाक था चलिए आप देखिए questions को कुछ इस तरह बताने वाले हैं कि आपको जो है अच्छे से दिख जाएगा ठीक है तो first of all share कीजिएगा दोस्तों session को कल का paper जिन बच्चों का होने वाला है वो आज के paper को देखकर एक बार के लिए mind में ये तो समझी लीजिए कि भाईया जादा tough मामला तो नहीं है paper में paper average आ रहा है paper में जो सारे subjects पे बढ़िया command रखता है जो negative control कर लेगा वो आदमी paper में अच्छा score लेकर आ जाएगा मैं जहां तक है यही मानता हूँ ठीक है चलिए तो हमसे जुड़ चुके है जयंत कलसुआ अहद सिद्धी की हमसे जुड़ चुके है निजामुद्दीन हाशमी हमसे जुड़ चुके है हमन्त कुमार बिल्कुल प्रिश्ण आपको सारे दिख रहे हैं कोई दिक्कत ही नहीं आएगी आपको मनीश गंगडिया जुड़ चुके हैं चलिए चलिए बच्चों सेशन को शेयर कीजेगा और बताईगा आज का पेपर जिन लोगों ने दिया कैसा लगा आपको पेपर आपका क्या खयाल है पेपर को देखकर आपको कैसा मैसूस हो रहा है साइन्स उमीद कर रहे थे कि 10 प्लस कोश्चन साइए लेकिन दोनों पेपर में अभी तक 8-8 प्रश्न साइन्स से पूछे गए हैं क्लिए जनरल साइन्स की मैं बात करूँ तो दोनों ही पेपर में चाहे आप shift first की बात कर लें चाहे आप shift two की बात कर लें दोनों के अंदर ही जो number of questions है वो आठ आठ प्रश्ण आपके पूछ गए हैं सामान्य विज्यान से और दोनों ही papers में जो सामान्य विज्यान के questions हैं उनमें एक भी numerical नहीं है और मेरे साब से physics का chemistry का questions भी ना के बराबर है सारे बाइलोजी से डाल दिये हैं लगबग लगबग physics का एका दुका question हो बाकी लगबग लगबग वही काम किया है numerical बिलकुल नहीं है जहां पिछली बार light और current electricity से काफी numerical पूछे गए थे last year के paper में numerical थे 20 question में से 5-6 numerical थे इस बार एक भी numerical अभी तक देखने को नहीं मिला है सारे theoretical question है और सारे simple question है चलिए तो अब हम बात करते हैं कि विज्ञान में आपके questions कौन-कौन से देखने को मिले हैं तो आईए विज्ञान के questions पर जाते हैं और विज्ञान के questions भाईया मिल जाओ कहां हो चलिए देखते हैं computer के भी questions थे computer के काफी अच्छे question लग रहे थे मुझे वैसे जो पढ़ा नहीं होता वो तकड़ा ही लगता है तो मैंने तो computer का भी जीवन में पढ़ा नहीं है तो computer के question मुझे थोड़े लग रहे थे कि यार काफी अंदर से पूछे हैं ठीक है चलिए क्योंकि अपन तो ये लिजए science के questions की बात करें सबसे पहला देखे logical question है बहुत आसान सा question during 24 hour there is a time when plants neither leaves O2 nor CO2 this is the time of मतलब 24 गंटे में यार एक समय ऐसा आता है जब पादप ना तो oxygen चोड़ रहा होता है ना पादप CO2 चोड़ रहा होता वो time कौन सा है अब आप इस बात पर गौर करेंगे देखिए आप इस बात पर गौर करेंगे कि दोस्तो day time day time में क्या रहा, क्या हो रहा होता है देखे श्वासन तो पादभों में 24 गंटे चलता है लेकिन श्वासन के दोरान जो CO2 बन रही है उसको पादभ दिन के समय डे टाइम में किसमें काम में ले ले लेते हैं फोटो सिंथेसिस में काम में लेते हैं और ऑक्सीजन पैदा करते हैं तो डे टाइम में पादभ क्या देते हैं ऑक्सीजन नाइट टाइम में फोटो सिंथेसिस बंद हो जाता है तो रेस्परेशन चलता है पादभ क्या देते हैं CO2 लेकिन इन दोनों के बीच का एक टाइम है जिसे बोलते हैं, टूईलाइट, इसको क्या बोलते हैं, संध्याकाल, है ना, संध्याकाल, और इस संध्याकाल में क्या होता है? इस संध्याकाल में यह होता है, कि generally जो CO2 है, photosynthesis की rate कुछ इस तरह डाउन हो जाती है, कि पादब जो है वो CO2 के absorb नहीं करते जो chlorophyll है वो प्रकाश से ही सक्रिय होता है chlorophyll light नहीं मिलती संध्या के समय पर तो chlorophyll जो है वो deactivate हो जाता है वो CO2 के absorb नहीं करता बदले में oxygen निकलना भी बंद हो जाती है तो यह simple सी बात है आप क्या करेंगे सांध्य प्रकाश ट्वी light इसके अलावा जो भोर का समय होता है प्रातेकाल का उसमें भी लगबग लगबग यही situation आपको देखने को मिलती है देखो जब day time night time से क्या करेगा जब day convert होगा night में और जब फिर night convert होगी day में तब आपको दोनों ही समय पर ये कुछ माहौल इस तरह का देखने को मिलेगा कि वहाँ पर ना oxygen उत्पादित हो रही है ना CO2 उत्पादित हो रही है बहुत जादा early morning का समय वहाँ पर भी एक दो मिनट का समय ऐसा possible है और जो संध्याकाल का समय है उसमें भी एक दो मिनट का समय कुछ इस परकार का possible है और ये simple सा question है बहुत साधारन सा question है मुझे नहीं लगता किसी बच्चे ने इसको गलत किया होगा हर बच्चे का ये question यार सही ही रहा होगा क्यों क्योंकि ये common sense based पर ही है और ये logical based पर ही है ठीक है कोई दिकत सबका सही हुआ बताओ ये सवर नो चलिए अगला question देखिएगा अगला question आपसे पूछ रहा है कि when the moon is near to the horizon जब चंद्रमा आपका च्षेतिज के पास होता है तो बड़ा दिखाई देता है क्यों देखिए आपने पढ़ा होगा जब सूर्योदय हो रहा होता है तो सूर्योदय से नीच होता है फिर भी आपको उपर दिखाई देता है ठीक है तो सूर्योदय समय से पहले आपको इसी तरह आपने देखा है जब तारों से चला हुआ प्रकाष में आता है तो बहुत सारी परतों से वह गुजरता है औक प्रतस्परत को अलग है तो उसी तरह चंद्रमा भी आपको साइज में कैसा मैसूस होगा, बड़ा मैसूस होगा, तो इसका उत्तर है दोस्तो वायू मंडली है अपवर्तन एटमोस्फिरिक रिफ्रेक्शन, ठीक है, आंसर अगर, सिंपल आंसर अगर बताओंगा दीपा, दीपी का, तो सीधा तुक्क हीमोगलोविन इन हेल्दी एडल्ट मेल, तो देखिए, पुरूस महिला में 12-16 ग्राम बताते हैं, फीमेल के अंदर, मेल के अंदर जो हैम लोग 14-16 ग्राम बताते हैं, बच्चे में 18 प्लस ग्राम बताते हैं, तो आप 13-18 ग्राम पर 100 ml बलड आप हीमोगलोविन का काउंट पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत यहाँ पर, कोई प्रॉब्लम नहीं, किसी भी टैप की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बहुती साधरन सा कोश्चन है, बहुत बार पढ़ चुके हैं, अब आईए, ये तो मैंने कली डिसकस किया था, बोटनी की क्लास में, अगर किसी ने पढ बताओ, तो दो-तीन बार डिसकस किया था, एपी कल्चर मधुमक की पालन से मिला दो, सिल्वी कल्चर फोरेष्ट्री, जंगल विज्ञान और विटी कल्चर अंगूर की खेती, तो बताओ, एक को मिला दो, एक के अंदर आएगा तीन, सोरी, एक के अंदर आने वाला है, एक के अंदर आने वाला है, दो, बी के अंदर, सिल्वी कल्चर बी के अंदर आने वाला है, तीन, और सी के अंदर आने वाला है, तो दो, तीन, एक, बताओ, आंसर क्या हो गया, आपका, डी हो गया, सिंपल कोस्टन, 231, 231, क्लियर, एपी कल्चर मधुमक की पालन, सिल्वी कल् ठीक है आगे चलेंगे आप यह देखिए यह कंफ्यूजिंग कोस्टन है दोनों पेपर्स में से एक में सुगर कैन बी टेस्टे इन डाइबटीज पैसेंट जो डाइबटीज पैसेंट होते हैं उनमें बताओ मूत्र के साथ ग्लुकोज आता है उनके बलड में भी करेंगे ठीक है तो आंसर आपका मैं प्रीफर करूंगा बैनेडिक्ट को बारफोर्ड देखिए बारफोर्ड नहीं है इसका नाम जनरली एक टेस्ट है जो की बैनेडिक्ट से भी जादा यूज में लिया जा सकता है और उसका नाम है बारफोर्ड बारफोर्ड इसमें बार और नाम भी उसका बारफोर्ड टेस्ट है ना कि बारफोर्ड ठीक है तो पहली बात तो कुछ लोग बारफोर्ड टेस्ट आंसर कर रहे हैं तो पहली बात तो यही समझ लो कि बारफोर्ड नाम का कोई भी टेस्ट जो है वो सुगर के डिटेक्शन के लिए नहीं है जिस्ट का नाम मिलता जुलता है उसका नाम है बारफोड बारफोड ब-a-r-f-o-e-d ठीक है और रही बात ये कि उत्तर आपको बेनेडिक्ट ही करना है बेनेडिक्ट ही मानना है अगर बारफोड मान ले तो इसको उपर लगा देंगे क्या इसको उपर आपती ठोगेंगे कि बेटा बार ए-f-o-e-d बारफोड ठीक है याद रखना इस बात को अगला है फल पकाने के लिए जिम्मेदार तो भहिया ये तो एथिलीन है इस कोशन को तो पेपर में दो चाय मद्दो बराबर है ऐसा कोशन तो यार कभी दिक्कत करता ही नहीं है एथिलीन ठीक है कोई दिक्कत बताओ अगला कोशन देखिएगा वैक्सीनेशन हैज में डिराइड फ्रॉम लेटिन वर्ड विच रिलेट्स टू देखिए समझिएगा दोस्तो वैक्सीन सब्द जो है अगर मैं बात करू इस शब्द के बारे में तो ये शब्द आपको पता विश्व का पहला जो वैक्सीन थी या विश्व की जो पहली क्या थी बताईए वैक्सीन थी वो वैक्सीन किस रोग के लिए बनाई गई थी चेचक के लिए किस के लिए बनाई गई थी चेचक और चेचक के लिए बनाई गई थी क्लियर तो उस चेचक का नाम था स्मॉल पॉक्स देखिए स्मॉल पॉक्स इन सबसे पहली बार जो vaccine बनाई गई थी Edward Jenner के द्वारा वो गाय के अंदर दोस्तों क्या हुआ था smallpox चेचक जो हुआ था उसके लिए बनाई गई थी इसलिए इसको आप cowpox vaccine भी कहते हो और इसका जो रोग जनक था उसका नाम था variolla vaccine क्या नाम था? variolla vaccine और इस variolla vaccine के नाम में से ही क्या जोडा गया? vaccine जोडा गया ठीक है? तो याद रखिएगा vaccine word किस से relate करता है? गाय से relate करता है पहली बार जब चेचक का टीका बना तो वो cowpox के लिए बना था गाय के अंदर smallpox की क्या थी? बीमारी थी वो उसके लिए बना था ठीक है? चलिए अगर आगे बात करता हूँ मैं general science के questions की तो देखिएगा एक question और था जो की सामा ने विज्यान से पूछा गया था और वो अभी मिल जाए किदर गया भई? कहा है question? चलिए यह रहा दोस्तों यह रहा which day celebrated the world ozone day? तो दोस्तों भिश्व ओज Anyways कि मनाया जाता है? 16 सितंबर को मनाया जाता है वर्ड ओजोन डे कि मनाया जाता है दोस्तों 16 सितंबर को आपका मनाया जाता है ठीक है? आपके questions general science के shift first में थे ठीक है अब मैं आपको बताता हूँ shift 2 में जो general science के questions थे वो कौन-कौन से थे ठीक है तो shift 2 के अंदर general science के questions को discuss करेंगे बिल्कुल संगीता attention मत लीजिए बहुती simple questions थे shift 2 में तो comparatively और भी simple थे चलिएगा देखिएगा shift 2 के अंदर बात करते हैं आईए shift 2 में जो science के questions हैं वोई 7-8 questions हैं कहां मिलते हैं देखते हैं चलो लाइए यह रादेखो भईया आपको पहला question है आपको क्या करना है match करके देना है list 1, list 2 को citric acid बताओ कहां होता है citric acid नीबू में होता है citrus ones का fruit है butanoic acid बताओ मक्खन में होता है butanoic acid मक्खन में होता है acidicuml आपके किसम होता है sirike में होता है और lacticuml, lacticuml कहां होता है दूद में होता है तो 2143, 2143, बताओ D option में है 2143, कौन सा option यहाँ पे, D option, 2143, clear, आप match कर लेंगे 2143 D option है, ओके, citricamal नीबू, butanumicamal दूद, butanumicamal मक्षन, aceticamal सिर्का, lecticamal आपका क्या, दूद, काफी बार डिसकस कर चुके हैं यार इस question को तो, चली अगला question देखेगा, आति सूक्ष में वस्तूओं के आवर्धन के लिए, आति सूक्ष में वस्तूओं के आवर्धन का मतलब है साइस बड़ा, और साइस बड़ा करने के लिए क्या काम मिलेते हैं, माइक्रोस्कोप, माइक्रोस्कोप को कहते हैं सूक्षमदर्शी माइक्रोस्कोप को क्या बोलते हैं बताईए सूक्षमदर्शी कहते है पेरिस्कोप, पेरिस्कोप तो यार परिदर्शी होती है, जो पंडू भी वगएरा होती है vitamin A की कमी से कौन सी बिमारी हो जाएगी आपको रतोंदी हो जाएगी साफ को दिख रहा है यार कितना कितना clean देखोगे थोड़ा quality बढ़ा लो गुडिया थोड़ा quality बढ़ा लो चीक है क्योंकि मेरे सामने भी screen चल रही है proper दिख पा रहा है अगला कोशन देखिएगा BCG का T का यार Bacillus Calamity Green और Bacillus का जो फुल फॉर्म है वो Tuberculosis Bacillus से मिलता है तो TB आप easily इसको क्या कर ला लेंगे पकड ला लेंगे BCG का T का बताईए किस बीमारी के लिए लगता है TB के लिए लगता है इसके बाद किसी ने Mass Paysia वाला टॉपिक पड़ा हो तो महां बताया था Mass Paysia तीन प्रकार की होती हैं कंकाली है, एकंकाली है, हरदय पेशिया कंकाली है, मास पेशिया एच्चिक है, साथी साथ रेखित हैं इंदर रेखाएं होती है रेखित और एच्चिक एकंकाली है, जो होती है, वो अरेखित और अनेच्चिक होती है और हरदय मसल जो होती है वो प्रकरती में अनेच्चिक है अपनी इच्छा से काम नहीं करा सकते हैं लेकिन उनके उपर क्या पाई जाते हैं इसलिए वो कैसी होती है, इस तरित होती है, इस ट्रेटेड होती है, तो जो आपकी हरदय मास पेशियां है, वो रेखित होती है, साथ ही साथ कैसी होती है, अनेच्छिक होती है, डिसकस हो चुका है, सबसे मीठी शरकरा कौन सी यह बताईए, फ्रक्टोज है, फ्रक्टोज इस चले, ओके, चलिएगा, है ना, आगे बात करते हैं, अगला पोशन भाईया, मनुष्य में, मनुष्य में एनीमिया, खून की कमी, बताओ, खून की कमी, विटामिन D, E, के नहीं है, विटामिन D की कमी से रिकेट्स होता है, A की कमी से न पूं सकता है, बांचपन की प्रोब्लम हो जाएगी, और RBC कम हो गई, तो बताइए, बलड क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, तो खून की कमी हो जाएगी, एरक्तता हो जाएगा, आपको एनीमिया हो जाएगा, बोलो कोई दिक्कत यहां तक, बताइगा, किसी भी टाइप की कोई दिक्कत, तो साइंस के तो बस इत मैच के questions को भी अच्छे से क्या कर लें है ना समझ लें आप ठीक है तो मैं आपको मैच के questions की answer की बता देता हूं चलिएगा देखिए तो shift 1 सबसे पहले मैच के paper करते है shift 1 में shift 1 का जो मैच का paper है ये रहा ठीक है चलिए मैच निकालते हैं आप question number 89 से start है बताइए ये रहा 89 89 किदर गया 89 ये वाला ये वाला question देखिए ये वाला 89 272 माइनस 32 ये bracket में है उसके बाद 124 प्लस 114 बटा 17 इंटू 15 माइनस 15 ये देखिए board mass rule पर होगा आपको पहले क्या हल करना है board mass rule आप अपलाई करेंगे easily आपको इस question का answer 300 मिल जाएगा क्या है इस question का answer 300 option number 1 सरली करण का question है simplification का ठीक है आप देखो 272 में से 32 गटा दोगे कितने बच गए 240 बच गए 124 में 26 जोड़ दोगे कितने होगे बताओ ये आप जोगे 300 ठीक है और इसके बाद 17 15 को 17 से multiply करेंगे 15 गटा दो भाग लगा दो ठीक है तो आप easily क्या कर सकते हैं बता पाएंगे चलिए चलिए clear यहां तक clear हुआ देखिएगा अब आप देखेंगे अगला question जो आपके सामने है match का तो ये सरली करन का question है ये तो करी लो गया अगला question match का देखिएगा पहली 6 प्राकृतिक सेंख्याओं के वर्गों का उसत देखिए हमारी टीम ने तयार किये हुए है अच्छे से एक के question को क्या किया हुआ है चेक किया हुआ है एक के question को हमारी टीम ने अच्छे से क्या किया है solve qr solve qr के जो answer से वो आपको बताए जा रहे तो 90 जो question है इसका answer आने वाला है 15.17 कितना आने वाला है शुरुआत की 6 जो आपकी प्राकृतिक सेंख्याओं हैं इनके वर्गों का उसत आपका कितना आने वाला है 15.16 15.16 आपका ही है आने वाला है इसके बाद दोस्तों अगला question है एक बैग में एक रुपया 50 पैसा 25 पैसे के सिक्के हैं सिक्कों की संख्या जो है वो 2.5 ratio 3 ratio 4 की अनुपात में है कुल राशी आपके पास 420 है तो 50 पैसे के सिक्कों की संख्या आपको क्या गरनी है दोस्तों बतानी है और इसका जब आप answer निकालेंगे तो आपका answer आने वाला है D 252 आपका इसका क्या आने वाला है आंसर आने वाला है बच्चों सेशन को शेर कीजिएगा और बताएगा क्या आपका answer यही रहा है पेपर के अंदर बताएगा साथ में साथ solve भी कीजिएगा answer आपका क्या आने वाला है D अगला question देखिएगा एक बेलनाकार पात् पात्र है जिसकी radius 4 cm है पानी से यह भरा हुआ है एक ठोस गोला जिसकी तरिज्या 3 cm है को पानी में तब तक डाला गया जब तक की पूरा डूब नहीं गया पानी में पात्र में पानी का इस तर कितना बढ़ जाएगा भाई साब देखा जाए तो मुझे तो हवा हात नहीं लगरी इस question की क्योंकि maths में इतना ही पता है लेकिन फिर भी यह है कि बेलनाकार पात्र है तरिज्या 4 cm हो पानी से भरा उसके अंदर 3 cm रेडियस का कोई गोला डाल दिया अब यह तो simple सी बात है भरे हुए पात्र में आप कुछ डालोगे तो बताओ बगल में पानी तो यह पिर पानी का इस्तर बढ़ जाएगा कितना बढ़ा तो इसका जो उत्तर है वो आपका आने वाला है 9 by 4 cm कितना आएगा 9 by 4 cm option number A आपका 9 by 4 cm के आने वाला है इसका correct answer आने बाला है ठीक है अगला देखिएगा यदि एक आदमी प्रती माह यदि एक आदमी प्रती माह 875 रुपे खर्च करता है और अपनी आयके साड़े 12% की क्या करता है दोस्तों बचत करता है आदमी है प्रती माह 875 रुपे खर्च करेगा और अपनी आयके साड़े 12% की वो क्या कर लेगा बचत कर लेगा उसकी माह स कोई साही नहीं होगा इसमें से तो मंतली इंकम होती है कि इतनी 1000 रुपे क्या ही करेगा कमा के लेकिन यार कोसन है को कोसन मान के करना होता है तो इसका उस आंसर जो जाएगा वो कितना जाएगा 1000 रुपे इसका क्या चला जाएगा बच्चों आंसर चला जाएगा, कितने रूपे, 1000 रूपे की मासिक जो है, कमाई है, जिस बंदे के बारे में ये बात की जा रही है, ठीक है, चलिए, है ना, मदलब बात वही है, 875 रूपे खर्च कर दिये, टोटल इंकम का 12% की क्या कर रहा है, बचत कर रहा है, तो सिंपल सी बात है, 125 25 रूपे बचाए, वह 125 रूपे 1000 का कितना परसेंट है, 12.5 परसेंट है, ये तो मुझे भी समझ में आ गया है, है ना, चलिए, अगला कोशन देखेंगे आप, साधारान व्याज पर एक निश्चित धनराशी 20 वर्ष में त्युगना हो गई, इसी साधारान व्याज पर कित इसे साधारान व्याज पर कितने टाइम में ये 20 वर्ष में त्युगनी हो गई, तो कितने टाइम में दुगनी हो जाएगी, दोस्तों इसका जो आपके सामने, वो दोस्तों A है, यार कोई यही रटके चला जाता कि जादातर आंसर A है, तो आदे नंबर तो वो भी सही ले जाता है ना शार उत्तर एई ये आए जा रहे हैं बताओ नहीं अगला कोशन देखिएगा दो कोशन देखिए ब्याज से आच चुके हैं चक्रवदी ब्याज पर यदि निश्चत धनराशी एन वर्ष में दुगना हो जाती है तो कितने वर्ष में चार गुना हो जाएगी तो दोस्तो चार गुना हो जाएगी बढ़िया कोशन है डेटा याद रखिएगा रिपीट हो सकता है यदि 45 मीटर की एक समान चड़का बजन 117 किलोगराम है तो उसी तरह की 14 मीटर चड़का बजन कितना होगा मैं जातक मानता हूँ ये तो वह है चुकि 45 मीटर बराबर है 117 क किलोगराम के तो 12 मीटर बराबर होगी कितने के मेरे साफ से ऐसे ही अपला ही होने वाला है ठीक है तो आप उत्तर क्या करेंगे 96 96 में अगेन उत्तर 45.6 किलोगराम आपका क्या आने वाला है उत्तर आने वाला है कितना उत्तर आएगा 45.6 किलोगराम ठीक है अगला कोशन दे चूट के साथ 13,560 में मोबाइल बेच दिया भाई साथ यह ना ब्यापारी ने 12% चूट के साथ बेचा मोबाइल और वो कितने में बेचा 13,560 में और उसने लाब कमाया कितने का 21.8 प्रतिशत लाब लिया यदि चूट बिलकुल नहीं देता वो तो कितना परसेंट लाब ले बड़ा डेंजर कोश्चन है यार 12% चूट दे दी तभी 21.8 परसेंट लाब ले लिया उसमें अगर वो 12% की चूट देता नहीं फिर तो बहुत फायदा ले जाता अब कितना फायदा ले जाता तो दोस्तों यह बात की जा रही है 38.4 परसेंट का यह क्या ले जाता फायदा 38.4 परसेंट सॉल्व करने के लिए अराम से सॉल्व करिएगा जब पेपर आपको सॉल्व करा दें यहाँ पर उसके बाद अच्छे से घर पे सॉलूशन कर लीजेगा चले आगे अगला कोशन लाब हानी के कोशन चल रहे हैं अगला कोशन यह रहा यदि 10 वस्तों की लागत कीमत 7 वस्तों की विक्रे कीमत के बराबर है अरे 10 वस्तों का क्रेमोल साथ वस्तों के विक्रेमोल के बराबर है ऐसी बाद चल रही है तो लाब परतीशत बताईए दोस्तों उत्तर आपका आरहा यहांपर 42.6 बटा 7% कितना आ रहा है ''2ली सई 6 बटा 7%'' बात समझ में आ के जो है अमारी टीम ने ये questions तयार किये हैं वह इनका answer जो है authentic है proper तरीके से क्या किया किया है बहुत simple questions है बहुत ही simple 99 questions जो है 8 भाग 4 bracket 3 minus 2 into 4 plus 3 minus 7 सरली करन और सरली करन है तो वही है board mask का rule लगाईए और अपने जीवन को सफल बनाईए उत्तर क्या आने वाला है चार आने वाला है answer is 4 उत्तर क्या आएगा चार आएगा ठीक है चलिए अगला question देखेंगे आप अगला question आपके सामने है आयत की लंबाई कि था चोड़ाई के बीच 23 मीटर का अंतर है लंबाई और चोड़ाई में कितने का gap है 23 मीटर का और परिमाप कितने है दोस्तों 206 मीटर है परिमाप होता है न परिमी 206 मीटर है इसका छित्रफल आपसे पूचा गया है ठीक है तो आप क्या कर देंगे आप कर देंगे जो है अरे यार यह ऐसे दे रखाया देखा जाए तो देखो टू ए प्लस बी की वैल्यू अरे परिमाप क्या होता है टू ए प्लस बी इसकी वैल्यू क्या है 206, परिमापायत का ऐसे होता है उके, ये लंबाई है चोडाई को b मान लो, लंबाई को a मान लो तो 2a 2b, 2a प्लस b की value क्या है 206 है, और दोनों का अंतर लंबाई Ěोडाई का अंतर a – b की value क्या है, 23 है आपको दोनों यहां से पता चल जाएगी जब आपके इसको follow करोगे और दोनों पता चल जाएगी तो दोनों को multiply करके क्या निकाल लो area निकाल लो ठीक है तो 100 question में answer क्या आने वाला है C आने वाला है एक आयत की लंबाई को 10% बढ़ा दिया कहां गया कहां गया यह रहा हाँ आयत की लंबाई को 10% बढ़ा दिया चोड़ाई को 10% बढ़ा दिया चित्रफल कितना बढ़ेगा अरे यार एक बात बताओ पहले माल लोग 10 10 थी तो चित्रफल कितना होगा 10 200 अपने तो ऐसे ही करते ह हो गई 11 11 11 11 11 से मिल्टिप्लाई कर लो कितनी हो गई 121 हो गई है ना यार ऐसी बात है ग्या कि अच्छा घटा दिया घटा दिया फिर मुसे नहीं होगा बढ़ा देता तो मैं कर लेता या फिर कर दू इसको भी बताओ पहले 10 हो गया और चोड़ाई को गटा दिया 10 बताओ कि नूटिक कम हो गया पहले फिर कितन हो गट गया अरे आती है इतनी मैथ तो यार इतनी मैथ तो हम्हें भी आती है तुम सोचुरों को गुरू बहुत मैथ भी आती है, है ना, चलें, ओके, कोशन नेक्स देगिएगा, क्या कह रहा है, कोशन नेक्स देगिएगा, एक सो दो, यदि केले की कीमत को बीस परसेंट घटाया जाता है, तो उसी राशी से, उसी राशी दस रुपे में पांच केले अधिक खरीदे जा सकते हैं, एक केले की प्रारंबिक कीमत बताईएगा बताओ भया पैंसट पैसे पच्पन पैसे पचास पैसे बताईएगा भया जल्दी से तो दोस्तों if the price of a banana is decreased by 20% 5 bananas more can be purchased for the same amount rupees 10 10 रुपे में कोई चीज खरीद रहे हो आपने 20% rate गटा दी उसके बावजूद भी दोस्तों क्या हो रहा है उसके बावजूद आप जो 5 banana जादा खरी सकते हो तो बनाना की प्रारंबिक प्राइस क्या रही होगी तो दोस्तों ये रही 50 पैसे आठाना अठनी का क्या है एक है आठाना का एक है बताईए ठीक है भईया क्लियर होगी बात यहां तक चलिए अगला कोशन देखिएगा अगला कोशन आपके सामने है ये रहा है इधर मिल जाएगा क्या ये ठीक है एक सो तीन 10 पुरुष एक कार के हिस्से को 10 दिन में पूरा कर लेते हैं जबकि इसे 10 दिन में पूरा करने के लिए 12 महिलाओं की आवश्यक्ता होती है यदि कार पुरा करने का बीड़ा 15 पुरुष और 6 महिलाओं उठाती है तो कार पुरा करने में कितने दिन लगेंगे अपने को तो नहीं पता लेकरन हमारे टीम ने पता लगा लिया है बहुत जादा गुप्त सूत्रों से ये सूचना मिली है कि इसका उत्तर कितना होने वाला है बच्चों पांच दिन इसका उत्तर होने वाला है हमारे जो गुप्त सूत्र हैं उनसे हमें इस बात की जानकारी मिली है कि उत्तर क्या होने वाला है बच्चों पांच दिन आपका उत्तर होने वाला है और एक कोशन जो है ये रहा है ना कोशन ये रहा भहिया पांच क्रमागत समसंख्याओं A, B, C, D, E का ओसत बावन है B तथा E का गुननफल बताईए कितना होगा ठीक है तो 104 वे कोशन का उत्तर दोस्तों B है उत्तर आपका क्या आने वाला है 2700 आने वाला है ठीक है तो आपका कितना हो गया दोस्तों 2700 ठीक है इसके बाद हम चलते हैं शिफ्ट टू की और शिफ्ट टू के जो मैच के कोशन्स है उनका भी जो है तोड निकाल दिया है हमने तो आप देखेंगे कोशन्स किदर है मैं एक बार निकालता हूँ ठीक है मैच के कोशन्स चलिएगा गलास थोड़ा सा गरबड़ इसलिए आवाज हो सकता है आपको थोड़ा भड़ भड़ ऐसे आरी हो लेकिन फिर भी कोशिस की है कि जो है ठीक ठाक आपको साउंड जो है मेरा पोँचे चलिएगा मैच के कोशन्स ढूंड रहे हैं और चलिए तो बच्चों कैसा लग रहा है पेपर आगे जिनका कल पेपर उन्हें क्यासा लग रहा है क्या आपको लग रहा है कि बहुत ही एवरेज रखा गया है मतलब बहुत ज्यादा डेंजरस पेपर नहीं देखने को मिलेगा आपको किदर गया यार मैस के कोशन नहीं मिल रहे है बताओ मेरा हाथ दुग गया उपर करते करते हैं चलिए यह रहा मैस में हाँ यदि रुपे तरेपन धनराशी को पी क्यू और आर के बीच में बांटें ठीक है और इस प्रकार बांटें कि पी को क्यू से साथ रुपिया जादा मिले और क्यू क को आर से आठ रुपिया जादा मिले मतलब सबसे जादा रुपे पी को मिलेंगे है ना सिंपल सी बात है यह सबसे जादा रुपे किसको मिलेंगे पी को मिलेंगे मेरे साब से और पी को क्यू से साथ रुपे जादा और क्यू को आर से आठ रुपे जादा तो पी को सबसे ज ज़ादा है पर इदर Q और R दोनों के पास P से ज़ादा है तो उनको तो वैसे ही काट दो या तो तर ननौप दीज होगा या पच्चीस अठारा दस होगा ठीक है लेकिन ननोप दीज ने क्या पूरा मामला गरबल कर दिया यह ना तो पच्चीस अठारा दस इसका बच्चों तो यार संकू का आयतन का जो अनुपात है वो क्या होता है formula मुझे ध्यान नहीं है यह ना आप लगा ले ना जो भी है । उत्तर क्या आने वाला है दोस्तों, तीन अनुपात, एक आपका उत्तर आने वाला है, ठीक है, 107, 108 में देखिएगा, प्रश्न चिन्न को आपको बताना है, इसके लिए उप्युक्त संख्या क्या होगी, ठीक है, तो इसके लिए उप्युक्त संख्या है, वो दोस्तों आपक क्या उत्तर होगा 32 अगला 109 सरली करण का कोशन है 48 में से 12 गटाओ 3 से multiply करो बोड मास लगेगा और बोड मास लगेगा तो 109 का उत्तर आपका क्या ने वाला है 7 बटा 3 7 y 3 7 बटा 3 चलिए कल भी अच्छा होगा टेंशन ना लो जिगर सिंग आप मस्ट जाओ पेपर के अंदर अगला कोशन देगिए यदि 53, 63, X 41, 78, 26 का उसत 52 है तो X का मान बताइए यार इन सब को जोड के प्लस X को 6 से multiply कर दो 6 सेंख्या है ना और बराबर में क्या कर दो 52 या पिर ऐसे कर दो 53, इतनी तो मेहत आती है 350 प्लस 360 प्लस X प्लस 41 प्लस 78 प्लस 26 इन का उसत 52 है ना कितनी सेंख्या है 123456 बताव 52 इंटू 6 ऐसे अब यह सेंख्या हो को जोड लो जोड के 52 को 6 से multiply कर को उसमें से गठा देना उत्तर आपका आने वाला है 110 का 51 110 का क्या आने वाला है 51 ठीक है क्लियर को दिकत क्या ने वाला है 51 अर देखो सिंपल सा जुगार 6 दूना 12 एक आई का अंक दो आएगा यहां पे एक और 6, 7, 8, 15, 13, 18, 13, 20 एक आई का अंक एक आएगा अब इसको घटाओगे दो में से एक गया एक बचेगा 51 बच गया एक आई के अंक से आप उत्तर सौल हुगा डालेंगे अरे यहां ऐसे थोड़ी है मैत अपनी भी चिल्ड है अगला कुशन देखो 12 बंदर 12 मिनट में 12 केले खा जाते हैं ऐसे 100 मुर्गी 100 दिल में 100 अंडे देती है बड़ा डेंजर कुशन आता था ही 12 बंदर 12 मिनट में 12 केले खा जाते हैं तो 4 केले 4 बंदर 4 केले कितने मिनट में खाएंगे मेरे साब से 12 मिनट में खाएंगे है ना यह बड़ा डेंजर कुशन है एक बंदर देखो जुगार लगाओ 12 बंदर है 12 केले खाते हैं 12 मिनट में एक बंदर बारा मिनिट में एक केला खा जाता है तो चार बंदर बारा मिनिट में चार केले छे बंदर बारा मिनिट में छे केले सो बंदर बारा मिनिट में सो केले तो याद रखिए गए वाला बात एक एक केला खाने का टाइम एक बंदर का कितना है, बारा मिनिट है, अगला कॉर्शन, एक विक्रेता अपनी वस्तुओं को लागत मूल से 20 प्रतिशत उपर पहले ही, बड़ा शाना है, जो पैसे 10 रुपे की चीज आती है उसको 12 रुपे लिख देता है पहले ही, और फिर 5 प्रतिशत की छूड़ देता ह तो बताओ लाब कितना ले गया, तो दोस्तो लाब ननोब दीज लेके जाएगा, देखो कैसे, 10 रुपे की चीज को 12 लिख दिया, फिर 5 परसेंट की छूड़ दे दिया, 5 परसेंट का मतलब है 60 पैसे, 60 पैसे की छूड़ दे दिया, बताओ कितने, 11.4 में बेचेगा, अब बताओ 10 की थी, 11.4 में बेच रहा है, तो लाब कितने का होना चीज है, लाब का परसेंट देखा जाए, तो आपके पास कितना होना चीज है, लाब का परसेंट मेरे इसाब से होना चीज है, यहाँ पर क्या बोलते है, 14 परसेंट, 14 परसेंट लाब होना चीज है, वो पेपर अनिल अपनी आया का 84 प्रतिशत क्या करता है व्य कर देता है फिर भी 24 रुपे बचाता है यह प्रस्ण उसी के लिए बनाया है अभी 24 रुपे भी नहीं बचते हो उसके पास तो उसकी जो मासिक आया है वो क्या बताओ 84 परसेंट खर्च करता है 24 रुपे बचाता है यह ना तो बताईएगा मतलब 16 परसेंट बच रहे हैं 16 परसेंट बच रहे हैं और वो किसके बराबर है 24 के बराबर है सही बोल रहा हूं क्या मैं 16 परसेंट 24 के बराबर है है यह ना तो उत्तर निकाल डालो इसका क्या उत्तर आ तो 16 चेके 96 परसेंट होगा 145 और 100 परसेंट करना है तो लगबगी कर दो 145 के 1.500 ठीक है आपने तो देखो थोड़ा बहुत ही सौलू करते हैं ज्यादा दिमाज में लगाते हैं अगला कोशन चार पॉइंट 5 परसेंट प्रती वर्ष की साधारन व्याज दर से 4.500 रुपे की राशी पर चकरवदी व्याज के मद्य का अंतर कितना है दोस्तों 52 रुपे है और तो राशी आपको बतानी है तो आपको क्या बताना है इसका उत्तर बताना है तो आप इसका उत्तर क्या बता देंगे दोस्तों आप इसका उत्तर बता देंगे 115 का 500 रुपे 52, 500 ठीक है कितना रुपे बताइए 500 रुपे इसका क्या होने वाला है difference होने वाला है अगला question देखिएगा किदर गया यार ठीक है आएगा लो ये लिजी एक नगर की जंसेंग क्या हर साल दोस्तों पास प्रतिशत बढ़ जाती है है ना यदि उसकी वर्तमान जंसेंग क्या 4,970 है तो दो वर्ष पहले कितनी थी तो दो वर्ष पहले बया कितनी थी 68,000 इसकी क्या थी जंसेंग क्या थी चार परसेंट की हानी उठाता है कुल लाव या कुल हानी बताओ दो चीजे बेची हैं एक 846 रुपे में बेची और दोस्तों आपने कितना लाव कमाया 20% दूसरी को 960 रुपे में बेचा 4 परसेंट की क्या कमाई है हानी कमाई है टोटल लाव टोटल हानी बतानी है तो दोस्तों कोशन 117 है और इसका जो है उत्तर अभी तक टीम देखी रही है भी मिलने ही पाया उत्तर मिल जाएगा आपको बता दिया जाएगा अधर वैस आप ढूंड लीजेगा ठीक है तो 117 का उत्तर जो है अभी तक सॉल नहीं हो पाया कोशन पता नहीं क्या लपडा है वैसे सिंपल ही है कोशन तो चलो कोई नहीं इसको जो है कॉंडारा सर आपको रीजनी की गलास में बता देंगे सॉल लपर के ठीक है चलिए इसके बाद है आपके सामने 108 वा कोशन और यह है दोस्तो आपका बोड मास पर और बोड मास पर जो कोशन है इसका जो आंसर है आपका कितना चौटा ठीक है 119 एक आयत का चेतरफल 252 सेंटीमीटर स्क्वाइर है उसकी लंबाई और चोड़ाई क्रम से 99 पास 7 के अरुपात में है परिमाप बताना यार तो परिमाप 119 में आपका उत्तर क्या चला जाएगा 64 सेंटीमीटर आपका क्या चला जाएगा उत्तर चला जाएगा कितना 64 सेंटीमीटर आपका आंसर होगा ठीक है चलें अगला कोशन दो तीन कोशन ही बाकी है बहिया एक आयताकार पानी की टंकी आठ मीटर उंची 6 मीटर लंबी और 2.5 मीटर चोड़ी है आयतन तो मेरे साब से आयतन के लिए तो क्या करते हो आप आयतन के लिए आयताकार पानी की टंकी है 8 मीटर उंची और 6 मीटर लंबी और 2.5 मीटर चोड़ी है हम तो लंबाई गुना चोड़ाई गुना उंचाई करते हैं यह पता नहीं क्या कर रहा है लंबाई प्लस चोड़ाई इंटू चोड़ाई गुना उंचाई ऐसे होता है ना यदि किसी संख्या का 200% 90 है तो उसी संख्या का 80% कितना हो गए अब 200% 90 है इसका मज़लब वो संख्या 45 है कि संख्या 21000 हो paralysis Pr Viral तो पर संख्या कितनी हो गया 25 है ना उसका 85 को 45 sp shameful 16 होता मेरे साथ से आया अगला कोशन देखिएगा अगला कोशन जो है वह अब में इसकिप कर रहे हैं, बाद में आपको बताएंगी कुड़ारा सर, ठीक है, 123 वा कोशन है, निमन प्राक्तांकों के सैट का ओसत, लास्ट कोशन है, अपना जो अभी मैं आपको शॉलो करवा रहा हूं, ठीक है, निमन प्राक्तांकों के सैट का ओसत, बताईएगा, 966, अरे इतना उतर आएगा दोस्तों, 476, तो बच्चों, बताइएगा मुझे, कैसा आपको पेपर लग रहा है, और कैसा आपको लग रहा है कि कल का जो दिन है, वो आपका कैसा होने वाला है, और कल आप पेपर को किस तरह फोड़ने वाले हैं, और Maths और Science का जो solution है, वो मैंने आपक करवाया है, एका दो का कोस्तों ने वो स्किप किया है अभी, क्योंकि देखिए पेपर अभी आया ही हमारे पास, तो पेपर आया, तुरज से solution कराने लग गई है, तो हम नहीं चाहते कोई भी गलट डेटा जाए, ठीक है, और जितने भी कोस्तों आपको बताये गए हैं, मैं थंडर, रीजनिंग, लीजेंड, सुबह से पेपर सॉलूशन करवा रहे हैं, चोदे गंटे से, अपने हर्शकुंडारा सर और पधार चुके हैं, बड़ी बेसबरी से मैं उनका इंतजार कर रहा था, कि वो आएं, और रीजनिंग से सम्मंदित प्रशनों का जो आपका डर है, आपका जो डाउट है, उसको सॉलू करवा दें, और पटवार एक्जाम में जो रीजनिंग के पेपर्स में जो कोशन्स आए हैं, वो कोशन्स जो हैं, आपको क्या करा दें, सॉलू करवा दें तो चलिए वे राम राम भाई सभी लाड़े सरो लाड़ो रालियों का स्वागात अभिरंडन मेरे प्यारे बावी पटवारियों का रिदे के गहड़ाईों से, तो आज क्या खोपड़ी में छेद कर दियेगा रीजनिंग के सवालों को, बरबात कर दिया होगा, ले गए हो अजार रीजनिंग बिल्कुल लो लेवल की ती तो बैटा अगरू में जला जाओ, मैं जला जाओ, मैं नी पड़ाओ, अरे, मैं चला जाओं क्या, औरत छोरा हो चलो भी देखते हैं यहां क्या है अपना रीजिनिंग का कोई क्योशन आ रहा है क्या पहला प्रशन एरत था रहा है इससे बैड़िया थोड़ी है कुछ ठीक है यह वह यह निमलिक में कौन से निवेश इन्पुट इदर दे रखा है और इसका आउट पुट का ह है वही और इसका आउट पुट का है चलो इसको बाद में देख लेंगे पहला प्रशन आपको के सामने यह आ रहा है और इसको तीटरी करने की कोशिश करते हैं तो कुछ ही निकर रखा यहां पर इस तीज को जोड़कर चवरा रहा है बैटा बैयान इसको सत्तर को जोड़क इसको जोड़कर आट रहां सोड़क अचाहस लगी चाहर दो तिर पास उरक चछियां सथ बैटा 66 आपका अंसर हो जागा इसका तो ना यह तो रीजनिंग का एक पहला परसन हो चुका ठीक बैटा अगले परसन के अगर मैं चर्चा करूं तो अगला परसन क्या करा बैटा ब सब्सक्राइब करेंगे तो ज्यादा सही रहेगा आप लोगों के पास ठीक है कंपूटर के सवालों के में निशान लगवा के लाया हूं यार ऐसे क्या बात करते हो यह एक कथन है ना और यहां पर याचुका यहां से आपके रिजनी स्टाट हुए पैन पैपर पैपर से क् दोस्तों करें जगह पर पढ़ाते हैं पढ़ाते हैं एक प्लेट पर कर देलेते हैं को दिकतवाली बातनी यह जलता रेता है क्योंकि पैपर जैसे ही आया ना आज हमने तुरंत इसका इनलेसे हैं लेकिजिए हैलिकोप्टर बढ़ जैती थे तो बेटा कई बार क्या हुआ जैसे कि आपना जो आंसर है, इस पर पहला आंसर है ने आप लोगों का, यह क्या गर है कि कलम कागज, कागज कलम पर चलाई जाती, इसी परकार मास पर चाकू चलाए जाता है, है ना यह वाला नहीं हो सकता, यह वाला नहीं हो सकता, इन दोनों में कोंट अडिक्शन था, ठीक पर अक्षोनों का समूँ चुनिए जो अन्य से भिनने तो अन्य से भिनने आपका यह होगा अन्य सवाल में तुम्हें कर्वाईते की निए कर्वाईते एक बात बता हो तुम्हें बिद्याराने की सोगों ने ससच बता दो है करवाईते की नी करवाईते बैटा दूसरी बात ये साले सवाल में आज डेड़ बजे वाली क्लास में लेकर गया हूं दो सवाल आए ठोक के तुम कुंडारा बाबा को यह से समझते हो क्या बभूती जे ता हूं बभूती हेलिकोप्टर बढ़ाते ता हूं बैटा तुमने जेड़ बजे ठीक है तो क्या है अंग्रेजी वनमाला में बाएं छोड से साथ व्क्षार के बाएं से साथ व्क्षार के बाई और पंदर्वक्षा कौन सा हुगा नोरबै गटा दो आता हुए पर आट पीछे की तरफ जाएगा तो जेड़ से आठ पीछे की तरफ ले तसलिए से पड़ो पिटा ने केवल आवर्तक अनावर्ष्टी से निपटने परन्तु भारत की बढ़ती खाद मांगी पूर्ती का भी एक मात्र उपाई शुष्क भूमी खेती है भारत के कुल सश्षोत पादन का करीब 25 परसंद वर्तमान में शुष्क भूमी से आता है यदि भारत को शताब्दी के अंतता प्रक्षेक्मित एम बिलियन जन्संग्या को परियात खाद उपलप्त कराना है तो शताब्दी के अंतता किसे 60 परसंट उपलप्त पड़ दिया शुष्क भूमी खेती भारत के लिए मैं अगले वाले सवाल के तरफ ठीके अगला सवाल क्या कि एक आदमी ने कहा ये लड़की मेरी मा के पोत्र की पत्नी है तो जैसे वह आदमी में हूं और किसी लड़की की तरह मैं इशारा कर रहा हूं मेरी मा के पोत्र तो मेरी मा का पोत्र मतला मेरा बेटा मेरे बेटे की पत्नी मतला मेरी पुत्र बदू तो मैं उसके क्या लगा बेटा ससूर लगा तो मेरा आंसर हो गया यहां पर ससूर तो ससूर आपका आंसर आजाएगा ठीक है बाटा दिशा, डाइरेक्शन, हमने पहले भी पढ़ा रखा था आप लोगों को, हमने पहले भी बता है था कि भी डाइरेक्शन वाला सवाल, यहां से देख से लगते हैं, आप लोग कोई दिक्कत वाली बात नहीं, बाटा देखो, क्या करा है, उत्तर दिशा में 10 अगला सवाल, अगला सवाल क्या करा है, जान दीजिएगा, यहां पर क्या करा है, अगला सवाल, तो बाटा यह क्या कह रहा है, इससे थोड़ा सुनिएगा, सीटिंग अरेजमेंट रेंकिंग टेस्ट आगया, ठीके, पांच मितर A, B, C, D, तता E, एक टेबल पर बेटें, E, तता B, साथ बेटें, E, तता C, साथ बेटें, कोई बात नहीं, A, बाएं छोर पर है, यहां पर बेटें, E, तता C, साथ बेटें, तो बटा E, यहां आएगा, और C, यहां आएगा, अब बचा कौन A, B, C, D, D, बजग गया, तो यहां किया डी, अब क्या बढ़ा है, A, तता B, के मद्धे में, C, E, बेटें, तो बटें, C, E, बेटें, किलिए, यहां पर क्या कह रहा है, बड़े, लग्षेंघ में, अब ड़े बोटें, शर आज तो, अरे, वा क्या ब़ात है, अरे, यार, चला देते हैं, आप उप खोगता है, विवेएक सेर्ज, चला देता है, यार तो तो तख है, देगा बिटा, अब एटे अब तसलीस है, ना, फोड़ा तसलीस है, व्ड़ सुरेश उम्र में जितन से बड़ा एंस बड़ा तो पड़ा को यहां पर आजाएगा और यहां पर तरह आजाएगा यहां पर नितिन आजाएगा तो अब क्या कह रहा है कि उनके सब के बीच में कौन हो तो बीच में जिटेन होगा जितेन आप अपना अंसर कर दीजेगा कोई शुवाड़ी वाद ने ठीके आगे देखो जितेन आजागा पेटा C यहां पांच मेंटर चला दिया है, यहां पर क्या होगा इसको समझाए, तो सम्झो, अपने बाप का कहा जाता है, सबसे पर नीज आएगा, बीज के बाद इसके बाद फल आएगा, उसके बाद खाद दिया, खाद दिया, खाद काम, चौछा नंबर सी ओप्शन है ना हाँ तुम खाद बोल दो कि एक बार में भी गन फूज हो गया था यहां पर यहां पर भी बड़ा प्रशन है देखो क्या कह रहा है तो एक्स है चोईस माइनस दो यह माइनस के कितना है जाएंगे तीन यह माइनस दो माइनस के तीन और माइन किस का यूज यहां पर आपको यह रहा थिक के अपका पूराबे टा डीके पिता बी का बेटा स्वाल है थ UC अब शुसे है वो अर उब का भाई होगा और लो ए बी का भाई है और जो ए है वो बी का भाई है तो लो ए बी का भाई हो गया ठीक है एसी से किस प्रकार संबंदित है तो बटा एसी का क्या लेगेगा यह इसका भाई है यह इसका बाप और मम्मी हो सकता है तो अंकल लेगेगा बटा आंसर इसमें अंकल आएगा बटा तो पानी का टंकी से कलंग का पैंसे सब्ध का word process Abdullah शब्द का word process और ऍवर गिटार सा संगीत निकलता तो word process में श बहुत है na outer पैंसिल से कलम पानी से थेंक्लती आगे देखते है अगला सवाल क्या करें रहला यह है बहुत प्यारा क्योंशन है मेटा कुछ ही नहीं है यहां पर क्या क्या है इन लोगों ने इसने क्या करा एस ओ यू पी और एस लिख दिया अब इसको क्या लिखा इस पी यू और एस लिखा इस कोड़े को इस कोड़ें पर इस कोड़ें पर इस कोड़ें पर इस कोड़ें पर पर आए था क्रोस कोडिंग बिल जाएगा आरी दरा जाएगा आरी दरा जाएगा आरी टीक्या उप्षिन में लगा उठा बड़ा बाव मोसम ठीगे बटा ज्यादा दिमार के लगाने की आवशकता है नहीं आगे देखेंगे अशोक आठ किलोमेटर दक्षन की तरफ गया तो बताओ जल्दी से बताओ अशोक आठ किलोमेटर दक्षन की तरफ गया तो बटा अशोक जो है वो आठ किलोमेटर दक्षन की तरफ चला गया मैंने ले गया इस वाठ किलोमेटर दक्षन की तरफ बिन्दू ये था अभी ये दिशा है पेटा दक्षिन में होगा साउथ में पूरा कपूरा साउथ में होगा भी पूरा कपूरा क्योंकि तीन किलोमेटर आये तो उसी रोड़ पे आ गया जापर वो चला था ठीक है हाँ लास्ट में एक है जिसका अंसर पांसो अठार भी देख लिया मैंने सर क्रोस कोडिंग नहीं है लेकिन पीछे वाले वड़ को आगे है अरे तो बेटा उसको क्रोस कोडिंग ही बोलते हैं बेटा हाँ अरे बेटा वूभी है ना यहां देखो धा सोला इस से डिवैड जैसे बआए सका बाग जाता पान्तों बैटा रहा भाग जी जाता लटका दो चलिए शाबाज चाते क्या है लोग बाग मुझसे मुझे समझ में नी आता यह अच्छा प्रशन है यह अच्छा प्रशन है इसको देखना में थोड़ा सा ठीक है क्या करा है पीक्यू आरेश्टी और यूको जरुणी किसी करमें सोमार से अंतितक शनिवार तक लिए प्रदेशित के जाए नाटक आर मंगलवार को हुआ तो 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 बटा सेधी सी बात ह आप आराम से लिख सकते हो यहां सोमार लिख सकते हो यहां क्या लिख सकते हो बटा मंगलवार लिख सकते हो यहां पर लिख सकते हो बुद्धवार लिख सकते हो यहां गुरुवार लिख सकते हो यहां पर शुक्रवार लिख सकते हो यहां पर शनिवार लिख सकते हो अब क् नाटक आर मंगलवार को स्टाट वा तो पेटा नाटक आर मंगलवार को स्टाट वा ठीक है कोई बात ने ना पी यू तता क्यू एक के बाद एक इसी करम में प्रदसित किये मतलब लगाता तीन दिन तक किया पी यू क्यू इसी करम में पहले पी फिर यू फिर क्यू तो तीन लगातार कौन-कौन सो हो सकते हैं मुझे नहीं पता लेकिन नाटक S सोमार अत्वा बुद्धवार को प्रदसित नहीं होता तो S बैटा यहां पर भी नहीं होता तो सीधी सी बाते बैटा S कहां होगा अब यह से बो रहा है कि बैटा जो नाटक S है सोमार अत्वा बुद्धवार को प्रदसित नहीं होता तो सीधी सी बाते बैटा तो इन सब को अपन यहां प्रदसित कर देते पी यू और क्यू और एस यहां पर हो जाएगा समझ गए अब बचा कौन बैटा T बच गया तो T को खेल जाओ अब सवाल के बोड़ा आर के बाद कौन सा नाटक प्रदसित हुआ तो आर के बाद बटा P प्रदसित दुआ लगा दो आग पी आंसर आ जायागा वेटा ठीक है सर सभी आपको लाइक करते हैं और कुछ नहीं मतलब मैं समझा नहीं गुंजा क्या चाहती है तू क्या बोल गई बताओ बेटाओ बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ गुंजा और बेट गुंजा क्या कहना चाहती है बेट्टू मोना और सोना यदी सफेद करत काला काले करत लाल लाल करत पिला पिले करत नारंगी नारंगी करत अर्ण मानो रखत का रंग क्या होता है लाल लाल का मतलब पिला तो आप कांसरा जागा पिला ये तो सबको पता है कोई दिक्कत वाली बार में अगला सवाल देखो, पीटा जमाने वाला सवाल है, तो तो थोड़ चेहन दीजिगा, क्या कि जरा है कि, हाउस रोड, रूम रोड, ठेक है, सब से पहले में क्या है बिटा की आएगा 312, 312, 312 के बाद में क zar जिलाएगा चार उसके बाद में जिलाएगा जिला खेडा जिले से छोटा होता है तो चार-पाथ सी ओप्शन आपका सही आंसर हो जाएगा सी ओप्शन इसना राइट ओप्शन अब देखो यहां पर थोड़ा सा ओ सोना ओ यह मोना बायो ओ छोर्याओ देखो आ गया ना यह व सबसे पहले C, G, L, B, F, S, T तो मैं पहले जादा अक्षर, पांच अक्षर, चार अक्षर, तीन अक्षर, दो अक्षर, ऐसे बेटा ठीक है अब देखो आगे देखते हैं यहां क्या कह रहा है थोड़ा सा मैंने बताय था अंतिन चरन हमेशा अंतिन चरन होता है बेटा पर आ C, Veto, B, Nuke, My, Like, तो चार अक्षर का यह है एक तो Like है एक Nuke है एक Veto है एक True है तो V सबसे बढ़ा होगा बेटा तो V, E, T, O यह Veto सबसे बढ़ा होगा तो बेटा सबसे पहली बात है Veto इसी में रहा है तो बेटा D के लगाओ ठक हो रहा बस यही बात मैंने को कहनी थी बेट चार शाबा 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 लगातार इसको शेर करते रहे हो शेशन को उसमें से की जुगा सो दे रखा है अच्छा श्में से को सबसे पहले और टोcha शलाब शलीख में पहले शां देot के लेंगे और शार शलाब वीटो वीटो बाद में दूशा टी उट्याएगा नुक आजाएगा ठीक है तो डून्हाटु लसे तो दूसरा चरण यह थै विटो गया प्रूनिया जागा। यह पहले नंबबर पहले ऐगा। इसके बाद में न्यूग का यह दूसर नंबर सागे। ढ़ुटा अब देखो लाइक आ जागे, तीसरा नंबर पहला। अब वीटो से मैं क्या कर सकता हूं पीटा स्टार्टी वीटो से तो में क्या करूं तू बता इसमें क्या कर सकते क्यों कि यहाँ पर like है, new के true है ओ, sorry, sorry, sorry बिल्कुल, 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 यह बढ़ता हुआ करम है, छोटा-छोटा शाबाज बेटा, छोटे करम से आएगा जल्द बाजी में खेले तो क्या, छोटे करम से आएगा, छोटे से, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया पुर्शतमसंदू, नहीं बाई, राम-राम भजे, राम-राम राम-राम, राम-राम ठीक है, अब आयगा, पेटा अब आज आहएगा, सबसे छोटा एक नमबर, उससे बड़ा दो नमबर, यह तीन नमबर पे नहाएगा, यह दो अच्छा अध्डवाले क्लाव में देखनी पाया शायद मेने वाँ थोड़ा सा कर गरबड हो यह होगा मामला है ना कोई बात चलते हैं नाम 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 चलिए कोई दिक्क्रत निए आगे देख लिए जल्दवाजी में सा हो जाता है कहीं बाद चलिए बैटा शाबाश अब अगला क्या किया रहे अगला सवाल क्या कर अध्रीम लिकित चलिए इस निवेश के लिए अंतिम चलन होगा तो पटा अंतिम चलन कोण सा होगा जल्दी से बताएं 86 में अंतीम चण कोण सा हो जाएगा गटा, तो देखवा मोर, फाइट, केट, सफ, एकट इटा, पाइडिया सबसे पहले क्या आएगा मोर आएगा, फाइट, केट आएगा, कफ आएगा S, O, U, G, H आएगा सबसे पहले आएगा S, O, U, G, H तो पह्ता, S वही है न मेरी आदत में हमेशा ascending order में कर देता हूँ तीन दो पांच ये पांच है ये पांच है और बैटा ये चार है ये चार है ये चार है तो बैटा C-O-U-G-H तो बैटा ये पांच नमबर पर आजाएगा C-O-U-G-H ये तो नमबर एक पर आग्या ठीक ऐड़ा ऊसके बाद में पैटा कोण सा है पांच नमबर का पांच नमबर का S-O-U-G-H ये two नमबर पर आजाएगा ठीके ती से नमबर पे क्या जाएगा तो आप चोथा बाला तो चोथा च्रण हो जागा बी ओप्षिन हो जाएगा चलिए अच्छा बिल्कुल बैटा मेना पेपर नी देखा बैटा उसमें चलिए पेपर घर पे रहे गया था मेरा एच्छली टाइम नहीं मिल पाया यार देखने का इसमें चोथा आएगा किलियर आगे देखते हैं यह क्या अगरा यह दी किसी नीवेश के दूसरा च्रण है क्लेवर रिमेंड विंडो सेल्स बैच टाइगर तो इसका चत्था च्रण कौन सा हो जाएगा देखो पीटा सबसे बड़ी बात है क्लेवर और रिमेंड तो बैटा क्लेवर रिमेंड क्लेवर रिमेंड लो भई चत्था च्रण होगा कि नियुका पहले तो यह देखो शायद इसमें मैंने यह करवाए था इसका चत्था च्रण नहीं हो सकता देख लेते कि बैटा क्लेवर पहला अंसर देखो यह दा इसमें क्लेवर यह अब बचा इस जो किलेवर अंगए यह दूसरा क्या विट है अब क्वेड़े पड़्यों यह जो कमे ऑड दूसरें में लीग P तो पडिटा बेरिग्ज मेने लिख दिया अब शेल्स टाइगर और नेवर बचा है तो यह नेवर सो नेवर आजाएगा सक्vyधार कॉछ इने शख जाएगा लिए आगए बढ़ते क्या कह रहा है अब क्या रहा है यह यह ने बता ही दिया था यह पर को पूरा को पूरा आंवेशीश हो गया कोह दिकत यह tapi यहाँ से चले चार होंगे शाबाज बैटा शाबाज हाँ बैज रागर बात कर रहा हूँ बैटा क्या बात कर निये बताओ ठीक है अगले सवाल की बात करते हैं अब इसमें अपना क्या कह रहा है भाई सुरू से देखता हूँ ना सेकंड वाड़ा सेकंड वाड़ा पेपर आज लगाता जो अब या बड़े-बड़े खिलाने उसे गलतियां हो जाती है कहीं बार इसा कुछ भी निये जल्दबाजी में सारे क्यों सवाल आंसर की तो दे रहें ठीक है कराने का तरीका गलते पर उस करा रहा हूं देवता करा रहा हूं मैं पहले देखता हूनू है रीजन कहां से स्टार्टेस में यह पेला इंपूट आउटपूट का आगया है एक से चोई से एक सोचपीस को देख लेते बिटा तको इसमें क्या चल रहा है स्टेप्स साथ इसका आंतिम चल रहा है एक सेस ऐट यज फोर दो तुन अर्टा को बढ़ता हूँआ करं में तो बढ़ता हूँआ करम तो अपने को पता है यह इस्टेप दे रहें अपने पास अन्तिम चल रहे है जाए यह थीक है अब आप इसका सवाल है बढ़ता हुआ करम है तो बढ़ता हुए करम से अपकर आगे बढ़ें तो अभी वाला तो अपने बिल्कुल चिल्ट करवा दिया होगा क्योंशी निया विला ना देखो एक सो चोईस एवरी एंड पी टू एन फोर यह एक निवेश है ना यह है बढ़ता हुआ करम अपने को लेना है यह अपने पास है एनड एवरी पर टू को निमली किति मैंसे कौन सा चरण होगा यह कौन सा चरण होगा ठीक है निमली मैंसे इसका कौन सा चरण होगा यह जो दे रखा है इसक 4 आएगा नहीं, 4 आएगा तो नमबर 3 पर आया, अब नमबर 3 पर आया तो बागी सब P.O2 AJT जै तो इसका कौन सा चलन रहे हैं, ती सा चलन होगा D option, option D लगाना नहीं, शाबज दी ओप्शन होगा ठीक है खलिए ठीक है बटा ओके आगे देखते हैं अगला सवाल क्या करें देखीएगा टूगेधर ओवर सीरीज और फास्ट सो निमने चरण में से अंतिम से पहला चरण कौन सा होगा अंतिम से पहला चरण कौन सा होगा तो पहला चरण सबसे पहले तो इसमें सबसे छोटा वाला कौन सा है ओवर सीरीज ओन फिस्ट तो बटा सबसे पहले कौन सा होगा फिस्ट होगा की नहीं होगा देखो F आएगा कि नहीं आएगा तो बटा सबसे पहले आएगा F तो मैं यहाँ पर लिख दूँँगा F E S T FISHT पहला इसको काट डाला FISHT के बाद में बटा Just बढ़ा क्या होगा FISHT से बढ़ा S O O तो O आएगा तो O N आएगा कि ओवर आएगा O N आएगा तो बटा सेक्ड नंबर पर आगया यह वाला और थर्ड नंबर पर आगया बटा क्या ओवर तो O W E R यह थर्ड नंबर पर आगया ओवर भिकट गया ठीक है अब अब अपन बात करते हैं बटा फोर्थ नंबर की अब भच गया क्या बटा टी ओ टी एची तो टी एची तो टी एची अजया तो बटा च्टा आगा टी एची ओ टूगेदर बच गया तो बटा छट्टा होगा इन वेश्च कोई निया आएगा चलिए देखू आएगा इस मैंसे पॉन सा होजागा जल्दी बताओ दुबारा करके देख लेते हैं एक बार थोड़ी सी है जल्डवाजी में कहीं बार क्या यह चोटे-चोटे शब्द नहीं दिखते या वर्ड में सबसे बड़ी बात है बटा फिस्ट आएगा तो मैंने लिखा पटा ऐस आएगा पर यहां पर झाये नमबर दो पर और यहां पर पूछा कोई दिकति निए कि कर पांच आएका इसका ना फ्रिक्त ओक्शन धान दीजिए का कोई दिकत वाली बात дरी तो में ने ऩर सबसे क्या लेंगे टैके बाद में एटा वस बाद में अर घार तो नुमबर थे गया तो दो पर टगे गाड़ी तो गड़े गाड़ी नंबर 4 पर इनलम इसे कोई नहीं नंबर 4 इनलम इस नहीं नंबर 4 आजागा ठीक है अगले बात करregide अगला कोशन क्या करहाई देखे बटा उचन अले कि आगे देखते हैं कलाकार ताजमेल इंडिया गेट नाणनाधा विशम को चुने यहां पर क्या होगा देखिएगा या कई सारे लोजिक लगा सकता है कई टीचर्स का अलग लग लोजिक है बिटेए मैं बताओ यह सब समसंख्या है इवन नमबर है इवन नमबर के जोड़े यह एक ओड नमबर है या फिर मैं यह कर सकता है उन सम में दो का भाग जा रहा है इसमें के वहले तीन का भाग जा रहा है तो डी आपका आंसर हो जाएगा यहां बात करते है यहां पर क्या आंसर आएगा ध्यान दीजेगा यहां पर क्या है तो पापूरे परसंद चिन के इस तान पर आजागा, यह पर जगो A, B, C, C तो आ गया, अब उसके बाद में W आ जागा, क्यों आजाएगा, मैनस एक और मैनस दो चल रहा है, फिर मैनस एक चल रहा है, फिर मैनस दो चल रहा है, तो W आ जागा C, W यहाँ पर, इस जीवें में क पहाडी से परवत भी उचायों पर जा रहा है तो पहाडी और परवत आपका उप्शन होगा इसमें आप लगों ने देखा हो गया ठीके एक एक aponsेर ने डिए गोंजी और आट कर लहा है आगे क्या अ इस्तापिण। आगे रहा है श्तापित जेंश मंदल उत्तर पर nous अत्र पर्धेश Myers, Summelit Sumelit Sumelit libro सब्सक्राइब करता उसी परकार क्या होता बड़ाई आरी का प्रियोग करता यह भी चीजे में ने कही बार पढ़ा दीती शाहिए ना क्लास अपन लीटी तो इसे अनलोजी टेस्ट अपने पढ़ाई हुए ठीक है आगे बात करेंगे इन में से पूछेगा कि बड़ा अलग क प्लबार अपर अब यह कि अब यह देखो वापस इसको आप देखे कर विए कि इसमें क्या है भी चैक दोर के दौबार ए और एक बार भी फिर बी तीन बार ए और दो बार भी ठीक है फिर बी चार बार ए और तीन बार भी फिर बी पांच बार ए तो मैंने क्या लिखा मैंने लिखा ए ए ए ए बी ए तो ट्रिपल ए बी ए ट्रिपल ए बी ए पिटा बी ओप्शन ट्रिपल ए बी ए पहले क्या लिखा ब की दो बार ए फिर बी फिर भी तीन बार ए फिर बड़ा फिर बी चार्ट 걸ाए फिर भी एसे सीरी मैंनों श्करार रखिए आप लोगों को देख लिटेए का ठीक है मिला लेना भई मौना सोनल मिला लेना बैटा ये अमित वाला आगया बैटा अमित क्या कह रहा है अमित पस्चिम के ओर 40 मिटर चलता है तो बैटा पस्चिम के ओर 40 मिटर मैंने चला दिया ठीक है और बाएं मुणकर 40 मिटर और चला फिर बाया मुड़कर 40 मिटर ओर चला, ठीके, फिर बाया मुड़कर 40 मिटर ओर चला, क्या चल रहा है, 80 मिटर थाइस का आंसर, एक बार में को चला ले न दोश्कोए न, पस्चिम के ओर 40 मिटर चला, तो पिटा 40 मिटर में पस्चिम के ओर चला, अब बाया मुड़कर 40 मिटर बढाल चलाइब आज़ और चारीस मितर्ट लाइब करते में चलीजे शॉलीशन कर तो जादा प्रेशर होता ना तो कई जमी आसान चीजे भी पिट अशोड़ से सोल वे एक्षर के दाय को नव उक्षर कोन सा होगा तो बाया च ez उल्एक्षर हो यटा आई आघा हो जया जया आगे किय वोट एक लड़के इस में इएक लड़के की और इशारा करते है थो इसी में नर्मदा direct को हैं, आग सबस्क्तअ की urine की मेरने डादाल जी कहा इकलुती संतर इसा जांतर का यह इसी मेंसला का पुत्र है तो यह प्रकार मेरे दादा जी इकलोटी संतान का पुत्र है तो दादा जी इकलोटी संतार मेरा पाप इसका पुत्र उप्सेन होगा ठीके यहाँ पर देख़ा यहाँ पर कुछ पूरा नीले का अर्थ पीला पीला का अर्थ या लाल का अर्थ बूरा तो साफ आसमान का रंग क्या होता है दो अगर मैंने साफ आसमान बिल्कुल पूरा नीला माना तो नीले का अर्थ बता रहा है क्या बता रहा है सफेद सफेद यहां पर उप्शन में नहीं है तो साफ आसमान नीला नहीं हो सकता अगर मैं साफ आसमान सफेद माल लेता हूं सफेद माल लेता हूं तो सफेद का अर्थ पीला पीला उप्शन में नहीं है तो पीला भी कोई मुझे अपना राय दे सकता है इस में अपना इमिजरली को राय दे सकता है लेकल वेटा मैं ने सुर्क गुलावी लिए देखर ना या तो यह गलत होगा ने तो शुर्क गुलावी होता है कहीं लोग आस्मान को सुर्क गुलाभी भी कह सकते यह मेरा पॉइंटों को हुए इसलिए मैंने इसको एक जट सही नहीं बताया बत्रों सांसर लगा दिया था मैंने यह क्या कह रहा है इस सवाल का अंसर देखिए यह सब्सक्राइब देनिक रोज चोथा और देनिक के बाद वीकली पांच और चार पांच तो चार पांच एक लगा दो ऑप्षन कोई दिखती नहीं बटा ओप्षन ए लगा दो ठीक है आगया आगे देखो कई कुछ दिख रहा है बेटा ये मैं बताया था आप लोगों को यार दो तो मैंने एक बार पढ़ाया हो भी बारा बंदर ये रीजिनिंग का है मालो मैं तो रीजिनिंग बारा बंदर बारा मिनिट में बारा केले खाते हैं 12 बंदर 12 मिनीट में 12 क Damit the rate तो 4 बंदर कितने मिनिट में MRK खाएंगे चार चार कट गर 12 12 मिश्बारीया इसका 12 हो जाएगा उस हम इसको की ऐंसा परसंचल को प्रस्थाप्त करने के जुंसल को फ्रीकच में एकम दोघ्तनी चार चार लिया ऐतार это तुमें सोगने तुमाहरे लगे जिसकी सबसुकर रात हुद मुझे कश बने सुट सब्सक्राइब क्या उधा भाई नहीं है तुम लोग इस धर्ती पर सीरीज, वात मैं था जब दूद्क अधिक फे शनट बैता यह सवाल पोड देख लो यह मैंने पढ़ाए था आपको दो एकम दो दुनी चार चार दुनी आठ आर्चोग 32 लोगई आर्चोग 32 ठीक है आगे बढ़ते में टक चलिए ताटा की काड मेगनेटिक यह खतम भी खतम है तो मेरी तरब से तो यह जातक पेपर आया है वो यह है पुरा का पूरा विटा ठीक है तो कैसा रहा आज की क्लास जरा मुझे बताईएगा ठीक है तो उम्हेद करता हूँ आप लोगों ने अपना ये थोड़ा सा जो की है वो मिला लिया होगा अंदादा लग गया होगा कितना सही है कितना गलत है तो बहुत बढ़िया सभी पटवारियों का हर्दिक शुप कामनार कल जिन जिन का पेपर है वो भी थोड़ा ध्यान रहता हुआ